सभी को नमस्कार, अभिनंदन। सबसे पहले आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की अनंत शुभकामनाएं। हम आज़ादी का AMRIT MAHOTSAV के अंतर्गत HAR Ghar Tiranga अभियान में लगे हैं। हमने HAR Ghar Tiranga अभियान के अंतर्गत प्रत्येक माध्यमिक विद्यालय में विभिन्न प्रकार के कार्यक्रम 11 अगस्त से 17 अगस्त के बीच आयोजित करने हैं। हमने किए हैं। माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश प्रयागराज द्वारा हमारे पोर्टल पर हमें 10 फोटोग्राफ और एक वीडियो अपलोड करने के लिए आदेशित किया गया है। आदेशित किया, हमको एक अवसर दिया गया है कि हम अपने कार्यों को प्रदेशवासियों को दिखा सकें। सबसे पहले हमें किसी सर्च इंजन पर जाना होगा, गूगल या क्रोम पर। हमें टाइप करना है upmsp.edu.in। इस प्रकार का पेज सामने ओपन होकर आएगा। ओपन होने के बाद स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे। नीचे जाने के बाद मिशन गौरव, और मिशन गौरव से नीचे HAR Ghar Tiranga अभियान से संबंधित फोटोग्राफ्स एवं वीडियो अपलोड करने हेतु यूजर आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करें। क्लिक करेंगे। क्लिक करने पर इस प्रकार का पेज ओपन होकर सामने आएगा। ऊपर यूजर आईडी, फिर पासवर्ड। आप अपना पासवर्ड इसमें फिल करेंगे, जो भी आपका इसमें पासवर्ड होगा। मैं इसमें अपना पासवर्ड इसमें फिल करता हूं और पासवर्ड फिल करने के बाद मैंने सुरक्षा कोड अपना भरा, लॉगिन करता हूं। लॉगिन जैसे ही मैं करूंगा, इस प्रकार का पेज एक मेरे सामने खुलकर आएगा। सबसे ऊपर लिखा आया मेरे कॉलेज का नाम और उसके ऊपर लिखा आया AMRIT MAHOTSAV फोटो एवं वीडियो अपलोड। फोटो एवं वीडियो अपलोड पर जब मैं क्लिक करूंगा, देखिएगा ये सामने कुछ निर्देश लिखे आए कि प्रधानाचार्य कृपया अपने विद्यालय से संबंधित फोटोग्राफ दिए गए निर्देश के अनुसार अपलोड करें। कृपया सुनिश्चित करें कि किसी भी फोटोग्राफ का साइज 100 KB से कम और 300 KB से ज़्यादा ना हो, यानी फोटोग्राफ ज़्यादा से ज़्यादा 100 KB और 300 KB के बीच होना चाहिए और फोटोग्राफ केवल JPG प्रारूप में ही होना चाहिए। WHATSAPP द्वारा प्राप्त की गई फोटोग्राफ अपलोड ना करें। मैं आपको एक फोटोग्राफ को अपलोड करके दिखाता हूँ। इसमें जैसे क्लिक करेंगे आप, ये एक फ़ोटो दो तीन आएंगे। मैं पहले नंबर का फ़ोटो करूँगा क्लिक। एक फाइल को चूज मुझे करना होगा। चूँकि मैंने अपने डेस्कटॉप पर एक पहले से ही एक फोल्डर बना रखा है HAR Ghar Tiranga, और जितने कार्यक्रम हुए हैं उनसे संबंधित फोटोग्राफ, HAR Ghar Tiranga कार्यक्रम के फोटोग्राफ मैंने एक फोल्डर में पहले से अपलोड करके रखे हैं। उनका साइज मैंने पहले देख रखा है और एक फोटोग्राफ को मैं ओपन करके इसमें डाल देता हूँ। देखिएगा मेरा फोटो यहाँ अपलोड हो गया। ठीक, अब ये जैसे ही उसमें पूछेगा तो ये मेरा फोटोग्राफ यहाँ पर क्या होगा, अपलोड हो जाएगा। इसी प्रकार मैं दूसरे वीडियो को लेता हूँ, तो वीडियो के लिए फाइल चूज करूँगा।
और वीडियो को फाइल चूज करने के बाद आप देखिए एक वीडियो मैंने डाल रखी है Har Ghar Tiranga कार्यक्रम, उसको मैं ओपन करूंगा और ये वीडियो भी मेरी अपलोड हो जाएगी। इस प्रकार बड़ी आसानी से मैं उस फोटोग्राफ को, वीडियो को अपलोड कर पाऊँगा। अब मैं इसका दूसरा पहलू आपको बताता हूँ कि हमें क्यों मैंने कहा कि हमें एक अवसर दिया। अब आइए मैं फिर से पोर्टल पर शुरू से जाता हूँ। मैंने UPMSP टाइप किया, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद पर गया और मान लीजिए कि मैं कोई गार्जियन हूँ, मैं कोई अभिभावक हूँ और जो जानना चाहता हूँ किसी भी कॉलेज के बारे में। पोर्टल खोला और मैंने पोर्टल पर जाकर मैं चाहता हूँ कि किसी भी कॉलेज के बारे में मुझे कोई पासवर्ड की ज़रूरत नहीं है। मैंने Har Ghar Tiranga कार्यक्रम पर क्लिक किया और क्लिक करके जैसे मैं क्लिक करता हूँ ये पेज ओपन आया, जनपद सेलेक्ट किया मैंने डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरनगर, और मैंने अभी आपके सामने एक फ़ोटो अपलोड किया था अपने कॉलेज का, आल तहसील रहने दिया, ऑल ब्लॉक, विद्यालय का प्रकार, सेलेक्ट स्कूल पर मैं क्लिक करता हूँ सीधा, दस बहत्तर मेरा कोड है और मैं किसी और कॉलेज का भी सर्च कर सकता हूँ। मैंने दस बहत्तर पर क्लिक किया, विस्तृत जानकारी हेतु क्लिक करता हूँ। अब आप देखो मेरे कॉलेज का फ़ोटो आ गया। यानी एक इतना अच्छा अवसर है अपने कॉलेज का प्रेजेंटेशन सभी अभिभावकों को और पूरे प्रदेश के नहीं बल्कि भारतवर्ष के कहूँगा, शिक्षक शिक्षिकाओं, अभिभावकों, बच्चों को, प्रिंसिपल्स को, आम जन नागरिक को किसी भी कॉलेज के जो एक्टिविटी हुई हैं उनके फ़ोटोज़, उनके वीडियोज़ देखने का अवसर उन्हें भी प्राप्त हुआ और हमें भी अपने कार्यक्रम को दिखाने का अवसर प्राप्त हुआ। अर्थात मैं कहना ये चाहता हूँ कि जब हम फ़ोटो अपलोड इस पर करें या वीडियो अपलोड करें तो उसमें स्तर हो। डिफरेंट एक्टिविटी जो हमने कराई है, पेंटिंग प्रतियोगिता कराई है हमने और साथ में साथ हमने जागरूकता रैली निकाली है और उन सब का मिक्सचर बनाकर एक वीडियो बनाएं और एक अच्छी सी वीडियो, अपना अच्छा सा प्रेजेंटेशन अपने पोर्टल पर हम डालें जिससे हमारे विद्यालय का नाम हो, हमारे यूपी बोर्ड का नाम हो। जय हिंद, जय भारत।